पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, प्राइम टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। चौथे चरण का चुनाव जारी है और सुबह से अच्छी खासी संख्या में मतदाता मतदान केंद्र पहुंच रहे हैं और अपने मत का प्रयोग कर रहे हैं। वहीं अब 1 बजे तक के आंकड़े भी सामने आ गए हैं कि कितने प्रतिशत मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया है। 9 जिलों की 59 सीटों पर 624 प्रत्याशियों की किस्मत आज दांव पे है। 1 बजे तक 37.45% मतदान हो चुका है। लखनऊ में 35.09% मतदान हुआ है। पीलीभीत में 41.21%, सीतापुर 38.62%, हरदोई 34.45% मतदान हो चुका है। पीलीभीत 41.21% मतदान हुआ। रायबरेली 37.22% मतदान, बांदा 37.60% मतदान, लखीमपुर खीरी 40.97% मतदान संपन्न हुआ। सीतापुर 38.62% मतदान संपन्न, हरदोई 34.45% मतदान संपन्न, फतेहपुर 40.07% मतदान संपन्न हुआ है। पीलीभीत 41.21%, रायबरेली 37, लखनऊ 35.09%, बांदा 37.60% मतदान संपन्न हुआ। लखीमपुर 40.97% मतदान संपन्न हुआ। उन्नाव 38.13%, हरदोई 34. मतदान संपन्न हुआ। तो सभी जगह से आंकड़े सामने आ गए हैं। 9 जिलों की विधानसभाओं में आज मतदान हो रहा है। पीलीभीत, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, हरदोई, लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, फतेहपुर, बांदा, सभी जगह से 1 बजे तक के आंकड़े सामने आ गए हैं। पीलीभीत 41.21% मतदान संपन्न हो चुका है। लखीमपुर 40.97% मतदान संपन्न, सीतापुर 38.62% मतदान संपन्न, हरदोई 34.45% मतदान 1 बजे तक संपन्न, लखनऊ 35.09% मतदान 1 बजे तक पूरा हुआ। उन्नाव 38.13% मतदान हुआ। रायबरेली 37.22% वोट डाले गए। फतेहपुर में 40.07% मतदान 1 बजे तक हुआ। बांदा 37.60% मतदान 1 बजे तक संपन्न हुआ। कुल 37.45% मतदान संपन्न हो चुका है 9 जिलों की 59 विधानसभा सीटों पर। और अब इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है लखनऊ से। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आईपीएस नवीन अरोड़ा ने किया मतदान। नवीन अरोड़ा ने किया पत्नी के साथ मतदान। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। आईपीएस नवीन अरोड़ा ने किया मतदान। नवीन अरोड़ा ने किया पत्नी के साथ मतदान।
फतेहपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है, मतदान करने से वंचित हुए लोग, बड़ी खबर सामने आ रही है। मतदान लिस्ट में नाम न होने से नाराज हुए लोग। भाजपा अध्यक्ष आशीष मिश्रा ने शिकायत की। फतेहपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है, मतदान करने से वंचित हुए लोग, मतदान लिस्ट में नाम ना होने से नाराज हुए लोग। भाजपा अध्यक्ष आशीष मिश्रा ने मामले का लिया संज्ञान। फतेहपुर से यह बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां मतदान से वंचित हुए कई लोग, बड़ी खबर सामने आ रही है जिसकी शिकायत करी गई। मतदान लिस्ट में नाम ना होने से नाराज हुए लोग, भाजपा अध्यक्ष आशीष मिश्रा ने मामले का लिया संज्ञान। फतेहपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है, मतदान करने से वंचित हुए लोग, मतदान लिस्ट में नाम ना होने से नाराज हुए लोग। लखनऊ से भी कई ऐसी खबरें सामने आई हैं जहां पे मतदान लिस्ट में नाम नहीं है वोटरों का, मतदाताओं का। वहीं अब फतेहपुर से भी ऐसी खबर सामने आ रही है, मतदान करने से वंचित रहे लोग जब मतदान करने के लिए मतदान केंद्र पहुंचे तो वहां उनका नाम लिस्ट से गायब रहा, जिसका संज्ञान लिया है भाजपा अध्यक्ष आशीष मिश्रा ने। फतेहपुर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, मतदान करने से वंचित हुए लोग, मतदान लिस्ट में नाम न होने से नाराज लोग। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अमरदीप त्रिपाठी जुड़ चुके हैं फतेहपुर से। अमरदीप, जो ये मामला संज्ञान में आया है कि वोटर लिस्ट से मतदाताओं का नाम गायब है, मतदाताओं की क्या प्रतिक्रिया सामने आई?
देखिए, मतदाताओं की प्रक्रिया तो बहुत ही कड़े शब्दों में उन्होंने आक्रोश व्यक्त किया है कि उनका कहना है, मतदाताओं का कहना है कि 2017 की विधानसभा चुनाव में एवं जो है एवं ग्राम पंचायत के चुनाव में जो है हमने मतदान का प्रयोग किया था, मतदान किया था, पर ऐसी 2022 में जो मतदान की चल रहा है, दो विधानसभा चुनाव जो चल रहे हैं, उसमें वो पूरी तरीके से मतदान की प्रक्रिया से वंचित हो गए हैं। तो उसी संदर्भ में हमारे साथ जो है भाजपा के जिला अध्यक्ष आशीष मिश्रा भी जुड़ गए थे। उन्होंने भी हमसे कहा कि हम जो है अभी जिलाधिकारी से बात करके किसी समस्या का हल निकालने की कोशिश करते हैं, पर एक चीज और सामने आती है कि आखिरकार ये गलतियां किसकी हैं। जिला निर्वाचन अधिकारियों द्वारा जो ये बीएलओ हो या लेखपाल हो, जिनको ये कार्य सौंपे गए थे, उन लोगों के द्वारा गड़बड़ी है। तो ऐसी ये सोचनीय विषय है कि आखिरकार कहा भी जाता है कि लोकतंत्र में जितना मत पड़ता है उतना ही लोकतंत्र मजबूत होता है, पर अगर देखा जाए तो जो 2017 में 58.79% जो है बीजेपी मतदान प्रतिशत हुआ था, बीजेपी की सरकार बनी थी, पर इस बार ऐसा नहीं लग रहा है कि मतदान का प्रतिशत कम होता जा रहा है। ये एक सोचनीय विषय है। जी शिखा जी।
हेलो
चुनावों में अमरदीप, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
हेलो, हाँ बोलिए।
जी अमरदीप, पिछले 3 चुनावों में हमने देखा कि ईवीएम की सिर्फ दिक्कत थी, लिस्ट से गायब होने वाली परेशानियां नहीं देखने को मिली, लेकिन चौथे चरण में ये काफी मामले सामने आ रहे हैं, आम लोगों के भी मामले सामने आए हैं। और साथ ही अगर बात करी जाए तो मुनव्वर राणा जो कि एक मशहूर शायर है, उनका भी ऐसा ही मामला सामने आया है, उनका भी नाम गायब है, हालांकि उनकी पत्नी का नाम है। और फतेहपुर से भी अब ऐसी खबरें सामने आ रही है, तो आखिर इसके पीछे वजह क्या है? बड़ी लापरवाही है, कितने लोगों के मतदान से नाम गायब है, तो जो ये मतदान खराब हो रहे हैं, लोगों के मत खराब हो रहे हैं, तो क्या एक्शन लेना चाहिए इस पे?
देखिए, ऐसा है कि ये जो आपने बात कही, चाहे वो हाई प्रोफाइल मुनव्वर राणा हो या एनी अदर जो भी व्यक्ति हैं जिनके नाम कटे हैं, तो इसमें अगर देखा जाए तो जिला निर्वाचन अधिकारी द्वारा जो आदेश पारित किया गया था कि पूरी तरीके से तत्परता के साथ लोगों का नाम जोड़ा जाए, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ।
जी
और इसमें तो जनता का भी ये आक्रोश कहीं न कहीं झलकता है कि ऐसे लोगों के साथ जो है कैसे कठोर से कठोर और कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए जो अपने काम के प्रति पूरी तरीके से लापरवाही दिखाया है और लोग मतदान से वंचित हुए हैं।
जी जी
और एक चीज और बता दूं कि एक बकेवर सेंटर में भी एक ऐसा मामला सामने आया है जहां पर कि मतदान करने के लिए गया हुआ मतदाता बटन तो दबा रहा है, फिर ईवीएम मशीन को चालू नहीं किया गया, तो वहां पर भी एक लापरवाही सामने आई है।
जी
तो ये लापरवाहियों का भरा हुआ जो चौथा चरण ये सामने आ रहा है, तो एक जरूर सोचनीय प्रश्न है और इसमें कठोर से कठोर कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल जी
जो भी इसमें जिन्होंने भी लापरवाही की है उनके साथ जरूर कुछ ना कुछ ऐसा एक्शन होना चाहिए कि जिससे भविष्य में जी।
जी जी। अमरदीप, क्या कहीं से ईवीएम मशीन खराब होने की भी कोई खबर सामने आ रही है?
देखिए, ऐसा है कि ईवीएम मशीन की फतेहपुर जनपद से तो अभी कोई भी मशीन खराब होने की सूचना नहीं है, पर इतना जरूर है कि जो सबसे बड़ा मामला है मतदाताओं के नाम कटने का।
जी
जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ फतेहपुर से संवाददाता अमरदीप त्रिपाठी जुड़े थे। तो मतदान के द्वारा सबसे बड़ी जो दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है चौथे चरण में मतदाताओं को सबसे बड़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है वो है मतदाता लिस्ट से मतदाताओं के नाम का गायब होना। तो सबसे बड़ी परेशानी यही है मतदाताओं के लिए, मतदाताओं की जो सूची होती है उससे नाम गायब है। और कई जगह से ऐसी भी खबरें सामने आई कि जो लिस्ट में नाम होता है, एक पर्ची मिलती है जिसको ले जाकर दिखाकर मतदाता अपने मत का प्रयोग कर सकते हैं, तो वो भी नहीं मिली है। तो दो तरह की पर्ची होती है, एक मतदान केंद्र पर मिलती है और एक लोगों के घरों तक पहुंचती है, लेकिन कुछ लोगों के घर तक वो पर्चियां नहीं पहुंची है, तो कुछ लोगों का लिस्ट से नाम गायब है। तो वहीं लखनऊ से ऐसा भी मामला सामने आया जहां पे 85 वर्ष के बुजुर्ग का नाम गायब था क्योंकि उनको मृत घोषित कर दिया गया था लिस्ट में। तो बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है। हालांकि इससे मतदाता काफी आक्रोशित है, उनको दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, मत का प्रयोग करना चाहते थे। हमारी संवाददाता ने सरोजनी नगर में भी कई मतदाताओं से बात करी, वहां पे भी बहुत से लोगों का नाम गायब था, वोटर लिस्ट से नाम गायब था, जिसकी वजह से लोग काफी निराश भी नजर आए, आक्रोशित भी नजर आए। बड़ी लापरवाही देखने को मिल रही है और इस पे कई सवाल भी उठ रहे हैं।
तो चौथे चरण का मुकाबला देखने को मिल रहा है आज। कई प्रत्याशी है, कई बड़े चेहरे हैं जिनकी साख आज दांव पे लगी हुई है। आप टीवी स्क्रीन पे लगातार देख रहे हैं, सभी बड़े चेहरों के नाम भी दिखाए जा रहे हैं। अलग अलग जिले से जिन भी चेहरों पे आज दांव लगा है, कुल 624 प्रत्याशी है जो कि चुनावी मैदान पे है। उसमें अदिति सिंह भी शामिल है, रविदास मेहरोत्रा भी है, आरपी यादव भी है। अलग अलग दलों के कई बड़े चेहरे हैं जो कि आज चुनावी मैदान में है। उनकी किस्मत का फैसला ईवीएम में कैद हो रहा है। और देखने वाली बात यह होगी कि इस बार जनता क्या फैसला लेती है, किसे अपना उम्मीदवार चुनती है, क्योंकि इस बार जनता के पास समस्याएं बहुत हैं और इन्हीं समस्याओं को देखते हुए इस बार जनता अपने मत का प्रयोग कर रही है। सुबह 7 बजे से ही वोटिंग शुरू हो चुकी है और मतदान का प्रयोग करते हुए लोग बने हुए हैं। तो वहीं जहां इतनी परेशानियां सामने आ रही हैं, लोगों को काफी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है और लोगों के लिस्ट से नाम गायब भी नजर आए। जो मतदाताओं की लिस्ट है उससे नाम गायब भी हैं। और इसी बीच हमारे संवाददाता ने मतदान केंद्रों पर जाके जनता से बात करी है और वोटरों से जाना है जो परेशानियों का सामना कर रहे हैं मतदाता, उनसे बातचीत करके जायजा लिया है और बात भी करी उन प्रत्याशी, उन लोगों से भी जिनके नाम गायब है। आपको दिखाते हैं।
गणतंत्र के महापर्व पर इतनी सारी कमियां सामने नजर आ रही हैं कि जिन लोगों के नाम पिछली 2017 में जो मतदान हुआ था, उस मतदान में उन लोगों ने अपने मत का प्रयोग किया। मत का प्रयोग करने के बाद जब 2022 में विधानसभा के जो चुनाव संपन्न हो रहे हैं, आज फतेहपुर जनपद में मतदान हो रहा है, वहाँ पर कुछ ऐसे लोग सामने आए जिनका कि नाम रजिस्टर से गायब हो गया है। और सबसे बड़ी विसंगति तो ये सामने आ रही है कि जिन लोग काल कवलित हो गए थे उनके नाम चढ़े हुए हैं और जिनके नाम पिछली चुनावों में थे उनके नाम कैंसिल हो गए हैं। तो आखिरकार क्या कारण रहा, किसकी मर्जी से या अपनी मर्जी से चला करके बीएलओ हो या लेखपाल हो, जो भी ये संबंधित अधिकारी इन नामों को चढ़ाने के लिए, लिस्ट को कंप्लीट करने के लिए नियुक्त किए गए थे, उन लोगों ने या उनकी ऐसी गंदी मानसिकता की सोच जो सामने आई है, उस पर हम उन लोगों से बात करेंगे कि जो लोग पिछले 2017 में मतदान का प्रयोग किया था, आज जो हमारे साथ कुछ लोग जुड़े हुए हैं जिनका कहना है कि हमारा नाम ही वोटर लिस्ट से काट दिया गया है। तो हम सबसे पहले तो उस व्यक्ति से बात करेंगे जिनका वोटर नाम से नाम काट दिया गया है। बाबा जी, आपका नाम क्या है? शिवरतन जी, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
गंगौली
गंगौली, सिकट्ठनपुर। ये बताइए आपको समस्या क्या है?
समस्या का है टहल रहे
नहीं, आपने मत का प्रयोग किया,
हाँ किया गए। हाँ, बताया कि तुम्हारा नाम नहीं है तो वो बस जाओ तुम।
गए तो वहाँ क्या बताया?
तो आपका नाम दो पिछले जब चुनाव हुआ था तब उसमें आपका नाम था, तो इस बार क्या हुआ?
हाँ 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 था। अब क्या बताए भाई, जानते हो कुछ
नहीं तो आपने किसी अधिकारी से बात नहीं किया?
और नहीं, मैं सिपाही को भगा दिया, मैं चले।
सिपाही ने भगा दिया। दूसरा मतदाता जुड़ चुका है, हम उससे पूछेंगे कि क्या प्रॉब्लम है। आपका नाम क्या है?
आकाश गुप्ता।
आकाश गुप्ता जी, क्या प्रॉब्लम है आप?
सर मेरा जो था ग्राम प्रधान में मेरा था नाम, इसमें मेरा जो विधान या विधानसभा चुनाव है उसमें नहीं है मेरा नाम, पता नहीं सर।
हाँ, क्यों नहीं है? नहीं तो आपने इसके आप
हम गए थे तो वहाँ पर मैंने पता किया, मेरा नाम वहाँ पर नहीं था।
तो क्या आपने किसी संबंधित अधिकारी से बात किया?
नहीं, मैंने तो फिलहाल किसी से नहीं बात की है। उन्होंने कहा आपका नाम नहीं तो आपको वोट नहीं पड़ेगा।
अच्छा मिश्रा जी, सबसे पहले तो मैं प्राइम टीवी की तरफ से आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप अपना कीमती समय निकाल करके मेरे साथ जो है।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
और मिश्रा जी, मैं जानना चाहता हूं आपसे कि ये जो आज 6 विधानसभा में जो चुनाव हो रहा है, मतदान हो रहा है, उसमें अभी तक क्या स्थिति रही?
देखिए, अभी तक आज के जो अपनी 6 विधानसभाओं का जो पोलिंग परसेंटेज का नंबर आ रहा है वो तो बहुत अच्छा आ रहा है। पोलिंग परसेंटेज के जो नंबर आ रहे हैं, यानी कि मतदाता बढ़ चढ़कर अपना वोट डाल रहा है और बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा है। इससे हम पूरी तरह आश्वस्त हैं कि जनता योगी सरकार को स्वीकार कर रही है और पूरा भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है।
और मिश्रा जी, एक चीज क्या और कही जाती है कि लोकतंत्र में जितना वोट पड़ता है उतना ही लोकतंत्र मजबूत होता है, पर कुछ विसंगतियां सामने आई हैं, जैसे कि 2017 में मतदान करने वालों को 2022 में मतदान करने के लिए सुविधा नहीं प्रोवाइड कराई गई है और वो लोग मतदान नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए भी क्या सरकार का कोई ऐसा प्रावधान है?
अभी ये विषय हमें आपके द्वारा प्राप्त हुआ है, हम इसके बारे में तुरंत डीएम से बात करेंगे इस मामले में।
नाम क्या है?
सुरेश चंद्र।
सुरेश चंद जी, क्या मामला है?
हमारी वाइफ का नाम है ही नहीं लिस्ट में।
तो क्या 2017 में जब विधानसभा के चुनाव हुए थे तब उसमें नाम था, तो अब क्या हुआ कि जो नाम कट गया?
हाँ जी हाँ सर। अब पता नहीं क्या हुआ, वो पिछले उसमें प्रधानी में दी नहीं गए।
ठीक है, तो क्या आपने किसी संबंधित अधिकारी से इस बात की कंप्लेन किया?
हाँ, वो जहाँ पर वोट डालने गए थे वहाँ किया था हमने बातचीत, तो कहने यहाँ तुम्हारा जब लिस्ट में है ही नहीं तो हम लोग क्या कर सकते हैं।
तो हम आपने लोगों से बात किया, ऐसी कई लोग हैं जिनके नाम 2017 में होने के बाद 2022 में नाम उनके उड़ा दिए गए। क्यों उड़ा दिए गए, ये एक सोचनीय प्रश्न है। इसमें किसकी लापरवाही सामने आ रही है? जिला निर्वाचन अधिकारियों के आदेशों की अगर बात करें तो खुलेआम, चाहे बीएलओ हो चाहे लेखपाल जी हों, उन लोगों ने उनके निर्वाचन आयोग के नियमों की खुलेआम धज्जियां उड़ाई हैं। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो इस संसार से विदा हो गए हैं उनका नाम लिस्ट में है,
उनके नाम है, उनके नाम है।
और जो वर्तमान समय पर हैं उनके नाम उड़ा दिए गए हैं। तो ये कहा भी गया है कि लोकतंत्र में जितना मतदान आप करेंगे उतना ही लोकतंत्र मजबूत होगा। पर ऐसे तो लगता है कि अगर यही इसी तरीके की जो है प्रक्रियाएं सामने आती रहीं तो ज़रूर लोकतंत्र मजबूत नहीं होगा, बल्कि वो धरातल पर चला जाएगा। कैमरामैन नीरज के साथ अमरदीप त्रिपाठी, prime TV.
तो हमारे संवाददाता ने मतदाताओं से बात करी, उनकी परेशानियों को सुना जाना और शिकायत करी गई है। कई मतदाता ऐसे हैं जो कि विकलांग है, वृद्ध है, उन लोग के लिए भी कुछ खास व्यवस्था नहीं देखने को मिली। और इस बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, फतेहपुर से बड़ी खबर सामने आ रही है। जवान का मानवीय चेहरा आया सामने, बुजुर्ग महिला को व्हीलचेयर पर ले जाकर करवाया मतदान। खागा विधानसभा का है मामला। बड़ी खबर सामने आ रही है, सराहनीय कदम देखने को मिला। फतेहपुर से ये बड़ी खबर सामने आ रही है, जवान का मानवीय चेहरा आया सामने। तो वहीं सीतापुर के लहरपुर में सुनील वर्मा जो कि विधायक है वो भी मतदान केंद्र पहुंचे और उन्होंने क्या कुछ कहा है, आइए आपको सुनाते हैं।
से आप जीत के आए, इस बार आपको क्या लग रहा है कि जनता आपको क्या देख कर वोट दे?
जनता भारतीय जनता पार्टी की सरकार के कामकाज के ऊपर बिना किसी भेदभाव के ऊपर हम लोगों ने विकास कार्य किए हैं। तमाम लोगों के ऐसे हैं जो लोग अभी तक झुग्गी झोपड़ी में रह रहे थे। आप इस चाहे लहरपुर कस्बे की बात देख लीजिए, चाहे जहाँ की, वो आज सारे लोगों को आवास मिले हैं। वो सब विकास के नाम पर वोट मिल रहा है बिना किसी भेदभाव के, और भ्रष्टाचार मुक्त, अपराध मुक्त, भय मुक्त समाज दिया गया। इस आधार पे वोट भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
आपको क्या लग रहा है कि आपके कौन सी पार्टी आपके प्रतिद्वंदी में है? कौन सी पार्टी लग रही है जो आपकी टक्कर दे रही है?
प्रतिद्वंदी कोई टक्कर में नहीं है,
नहीं, कोई टक्कर में, मतलब जो पार्टी आपके टक्कर में लग रही हो।
टक्कर में कोई है ही नहीं। ये तो 10 तारीख को पता चलेगा कि कौन टक्कर में है।
जी
जनता का जो रुझान है वो पूरे तौर पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने बिना भेदभाव के साथ काम किया है।
जी जी जी।